सातियो नमस्कार मैं हूँ एड़गट सोग सोधरी सातियो आज कुछ नए टोपिक पर बात करेंगे आलांकि फैस्ट वीडियो है हाई स्किल्ज जो जो बोते हैं गलप से रिलेटेड क्यूंकि गलप में लग बग 80% काम अपने बिलिंग लाइन से कंट्रक्शन लाइन से रात वाई से रिलेटेड फॉर्में से समन्टित अपना आज बात करते हैं तो स EVERY कि मान लिजी किसी कम्पनी का प्रोजेक्ट चल रहा है आब Udabi में दुबई में शार्जा में कहीं पर भी मान लिजीए तो वहाँ पर जैसे मान लीजिए कम से कम काफी worker है, for man का मतलब होता है, कम से कम सो, पचार, डेट सो, दो सो लोगों के उपर, जो एक man आदमी होता है, जो उनमें सबसे ज्यादा senior होता है, उसको उस काम जो project रहा, उसका उसको अनुभव हो है, कम से कम 5 साल, 10 साल, 15 साल का अनुभव हो है, वो उन system को, उन आदमी जो worker है, उनके माद्यम से उस system को अंजाम देता है, यानि उस project को पूरा करता है, वो उसको system को maintain करता है, समझ गए, यानि management समालना, जो मान लीजिए 100 worker काम कर रहे हैं, तो उनके उपर कोई तो होगा ना, उनको maintain करने वाला, ये काम आप करो, ये इतना decide करना, उनको काम पे job लगाना, उनको आगे side बगएर बताना, उनको system के बारे में आगे बताना, क्योंकि worker का क्या मतलब है, उनको तो जितना बताया जाएगा, उतना करेंगे, अब काम ख़तम हो गया, उनका दिमाग थोड़ी चलेगा, आगे क्या करना है, वो काम होता है for man का, वो आगे से आगे उनको इनको इन्गवारी देते रहते हैं, system में आगे से आगे, करवाना, उसको 50, 100, 70, 100 लोग उसके अंडर होते हैं, उनको पूरा system मुशी के अंडर में होते हैं, वो worker उनके अंडर में काम करते हैं, उसको for man की, अब condition क्या होती है for man की, तीसरा point अपने रखा condition क्या होती है for man की, तो साथ यो for man हर कोई तो बन नहीं जाता, यह से तो फिर यह से जिसको कारिगर का पता है, जिसको काम आता होगी क्या for man बन जाएगा, for man वो नहीं बन सकता, ठीक है, अपनी इंडिया में उनको बोलते हैं ठेकादार, ठेकादार का मतलब सुना, एक building बना रहा है, उसमें 150 मजदूर लगे, वो उनको maintain करता, वो ठेकादार है, ठीक है, वहाँ पे उसको दूसरी बासा में convert कर देते हैं for man, अब for man बनने के लिए सबसे important, इसमें for man ही मैं मैं बता दूँ कि education important नहीं होती, यह not करना, क्योंकि हमारे इदर के लोग वो वहाँ पे for man है, उनको उठा चाप है, जिन्होंने कभी sign नहीं किया जिन्दगी में, वो for man का काम करते हैं, वो actually मैं होता क्या है, कि जिस company में long time, वो बेट काम करते रहते हैं, करते रहते हैं, जिस यों दुबारा कहीं पर भी apply भी करें, तो वो दिखा सकता है, कि मेरे पास फलानी company का ये experience later है, फोर मेनी में दुबारा interview दे के जा सकता है, उससी शेलली भी अच्छी उसमें मिल जाती है, तो condition यह यह कि अनभव उसको होना चीए, डायरेक्ट यहां से आप जाके वहाँ फोर मेन नहीं बन सकते हैं, वहाँ company में रहते हुए growth करते हुए आप फोर मेन बन सकते हैं, फोर मेनी का ही है, आप इंडिया से direct कौन सी जोब में आप काम कर सकते हैं, वो में next वीडियो में बात करेंगे, ठीक है साथ, यह condition में बने बता दी, शेली की बात करें, तो फोर मेनी में मेरे साब से कम सकते हैं, मैंने जो अन्वोग किया है, जो काफी हमारे इदर के भी लोग रहते हैं, उनकी शेली 2000 से 3000 धरम के बीच में हो सकती है, फोर मेनी की शेली सेहम कभी नहीं रहती है, बात मान लेना, गलब तो एक ऐसी कंठी है, दुबई कतर मसकर बेरे, इन कोई भी कंठी हैं, वहाँ पे किसी की भी सेली सेहम नहीं है, एक कंपनी में 1000 मजदूर है ना, सब की सेली सेहम नहीं मिलेगी, और medical सुविधा मिल जाती है और फोर मेनी में अगर system देखा जाए तो साधन अवेलबल होता है यानि कई कमपनियों में मिलता लेकिन कई कमपनियों में गाडिया भी कमपनिया अवेलबल करा देती है फोर मेन एक थोड़ा अलग पत हो जाते है जो labor के उपर होता है जैसे manager बोल medical insurance free होता है उसका कोई भी अगर दिक्कत हो जाती है वहाँ पर तो उसका medical company की तरफ से होता है साथियों ठीक आना जाना भी इसमें फॉर मेन को company pride करवा देती है रहना खाना आना जाना यह system फॉर मेन से related होता है साथियों तो मैंने मेरे साब से इसमें inquiry दे दी है दो साल का agreement होता है experience के आदार पेस में जोब आगे से आगे मिलता रहता है तो मेरे साब से मैंने पूरी inquiry दे दी है फिर भी अगर आपको लगता है कुछ बाते चूट गई तो आप comment करें next video में उसको सामिल कर लेंगे तो साथियो वीडियो अच्छा लगे तो लाइक और शेयर करने साथ चैनल सब्सक्राइब जरूर कर दिया करो ताकि अन्य लोगों को भी चीज का knowledge हो सके फायदा हो सके ठीक है साथियो तो मैंने इस मेरे साब से clear किया वीडियो अच्छा लगे तो लाइक और शेयर करने चैनल सब्सक्राइब जरूर करने ताकि है रोज नए टोपिक पर नहीं जान करें आपको मिलती रहें जिसे दोखादरिकर सिकारों से बच सके जहिंत बंदे बाद